अस्सलाम वालेकुम, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। इस तरह के सेंटेंसेस हम डेली यूज़ में अक्सर बोलते हैं ना, जैसे कि itna sasta or mera mobile, इतना ज़हीन और तुम्हारा दिमाग, aisa larka or mera bhai। इस तरह के सेंटेंसेस हम अक्सर बोलते हैं ना। इस तरह के सेंटेंसेस को बनाने के लिए क्या सेंटेंस स्ट्रक्चर यूज़ होगा तो चलें देख लेते हैं। बेसिकली हम दो अलग अलग स्ट्रक्चर्स का इस्तेमाल करते हुए इस तरह के सेंटेंसेस को बनाएंगे, तो चलें देखते हैं। फर्स्ट हमारा जो स्ट्रक्चर है वो क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल आएगा सबसे पहले सो, फिर उसके बाद कोई एडजेक्टिव आ जाएगा, कोई भी एडजेक्टिव जैसे गुड, बैड, चीप और जो भी हमारे जो एडजेक्टिव्स होते हैं वो आ जाएंगे, यानी कि जो सेंटेंस के अकॉर्डिंग हमें चाहिए होगा। Then उसके बाद आएगा एंड, एंड के बाद आएगा पॉजेसिव एडजेक्टिव। पॉजेसिव एडजेक्टिव क्या होते हैं, जैसे कि my, your, our, her, his, their और इट्स, ठीक है, ये हमारे पॉजेसिव एडजेक्टिव कहलाते हैं। Then उसके बाद जो नाउन होगा वो आ जाएगा। So let's use it in the sentences. Itna sasta or mera mobile, itna sasta, इसके लिए हम बोलेंगे सो चीप, यानी सस्ते को हम चीप बोलते हैं ना, बोलेंगे so cheap and my mobile, so cheap and my mobile, itna sasta or mera mobile, ठीक है। सो जब भी हम एडजेक्टिव लगाना होगा तो वहाँ पे बोलेंगे सो, सो के बाद जो हमने एडजेक्टिव लगाना है वो लगा देना है। सो चीप यानी itna sasta, एंड my mobile और mera mobile. नेक्स्ट सेंटेंस, इतनी गोरी और उसकी बहन, इतनी गोरी और उसकी बहन, तो हम बोलेंगे so fair and his sister, so fair and his sister. So fair यहाँ पे जो है एक एडजेक्टिव है, तो सो लगाया उसके साथ, सो फेयर यानी इतनी गोरी, एंड his sister और उसकी बहन। नेक्स्ट सेंटेंस, इतना ज़हीन और तुम्हारा दिमाग, इतना ज़हीन और तुम्हारा दिमाग, तो बोलेंगे so intelligent and your mind, so intelligent and your mind. So so के बाद हमने इंटेलिजेंट लिखा यानी एडजेक्टिव, then उसके बाद एंड लगा के हमने your mind लिख दिया यानी तुम्हारा दिमाग। नेक्स्ट सेंटेंस, इतना बड़ा और उसका घर, इतना बड़ा और उसका घर, सो यहाँ पे बड़ा भी एडजेक्टिव है तो बोलेंगे so big and his house, so big and his house, इतना बड़ा और उसका घर हो ही नहीं सकता, वो तो गरीब है। सो I hope आपको ये वाला स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा। So this sentence is for you to translate. इतना महंगा और तुम्हारा mobile, इतना महंगा और तुम्हारा mobile. सो इस सेंटेंस को बनाकर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। अब नेक्स्ट जो है जिसके अंदर हम देखें, सबसे पहले क्या आता आएगा इसके अंदर, सच। सच जब भी हम नाउन की बात कर रहे होंगे यानी सच के बाद नाउन आ रहा होगा तो हम जो है सच लगाएंगे, और अगर एडजेक्टिव आ रहा होगा तो सो लगाएंगे, मीनिंग वही निकल रहे होंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आएगा एंड और वही पॉजेसिव एडजेक्टिव, then उसके बाद नाउन। किस तरह देखते हैं, aisa larka or mera bhai, ठीक है। अब यहाँ पर जो है ना aisa larka, यहाँ पे लड़का क्योंकि नाउन है that's why हमने यहाँ पे सच लगाया, यहाँ पे सो नहीं लगा सकते, ठीक है। सो क्योंकि इंटेंसिटी को बता रहा होता है तो वो एडजेक्टिव को ही डिफाइन कर सकता है, ठीक है। सो यहाँ पर जो है हम एडजेक्टिव है नहीं, नाउन है, तो नाउन के साथ हमने सच लगाया, तो बोलेंगे such boy and my brother, aisa larka or mera bhai, such boy and my brother. Next sentence, ऐसे कपड़े और तुम्हारे घर में, ऐसे कपड़े और तुम्हारे घर में, तो बनेगा such clothes and in your house, such clothes and in your house. तो देखें सच क्लोथ्स, ठीक है, यहाँ पे सो क्लोथ्स नहीं बोल सकते क्योंकि वो गलत हो जाएगा सेंटेंस। तो सच क्लोथ्स यानी ऐसे कपड़े, एंड इन योर हाउस और तुम्हारे घर में। नेक्स्ट सेंटेंस, ऐसा घर और वो भी तुम्हारा, ऐसा घर और वो भी तुम्हारा, तो बनेगा such house and that too yours, such house and that too yours. ठीक है, सो जब भी नाउन होगा तो सच लगेगा और एडजेक्टिव होगा तो सो लगेगा। वैसे Urdu में भी हम बोल ही रहे हैं इतना, जब सो लगा रहे हैं तो इतना का सेंस आ रहा हो, वैसे हम ऐसा का सेंस आ रहा है, सो Urdu में भी डिफरेंस है ही इसका। ऐसी कार और वो भी तुम्हारे पास, ऐसी कार और वो भी तुम्हारे पास, तो बनेगा such car and that too with you, such car and that too with you. I hope कि आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा। So this sentence is for you to translate. ऐसा बच्चा और मेरा शागिर्द, ऐसा बच्चा और मेरा शागिर्द, इस सेंटेंस को बनाकर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ताकि मुझे पता चले कि आपको वीडियो समझ में आई कि नहीं। हमारे स्पोकन क्लब को ज्वाइन करने के लिए, स्पीकिंग प्रैक्टिस के लिए आप हमारे स्पोकन क्लब को ज्वाइन कर सकते हैं। सो स्पोकन क्लब को ज्वाइन करने के लिए हमारे इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए, और अगर आप मुझसे ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं ग्रामर की, सो वो भी ले सकते हैं, वो भी अवेलेबल है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिएगा। Thank you so much.